Albert hall museum 1887 में एक संग्रहालय के रूप में जनता के लिए खोला गया। Albert Hall संग्रहालय जयपुर का सबसे पुराना संग्रहालय है। 140 साल पुराना संग्रहालय रामनिवास गार्डन में स्थित है और अगर आप इस शहर आए हैं तो आप इस संग्रहालय में भी जरूर आएँ। म्यूजियम हवा महल से केवल 10 मिनट दूर है। वो कहते हैं न ओल्ड इज गोल्ड, और इस बात से तो आप भी सहमत होंगे कि पुरानी चीजें ही लोगों की नज़रों में हमेशा कमाल कर देती हैं। एक ऐसी ही पुरानी जगह जयपुर में है जो आज भी लोगों की घूमने की लिस्ट में सबसे ऊपर आती है। जी हां, हम बात कर रहे हैं जयपुर के सबसे बड़े और पुराने म्यूजियम Albert Hall की, जिसे महाराजा राम सिंह द्वारा बनाया गया था। आपको बता दें 1887 में इस संग्रहालय को जनता के लिए खोला गया था। 135 साल पुराना संग्रहालय रामनिवास गार्डन में स्थित है। अगर आप शहर घूमने के लिए जा रहे हैं तो ये म्यूजियम भी एक जरूर जाएं। चलिए आपको इस म्यूजियम के बारे में बताते हैं। क्यों बनाया गया था ये म्यूजियम। हवा महल से 10 मिनट की दूरी पर मौजूद इस म्यूजियम को सरकारी केंद्रीय संग्रहालय भी कहा जाता है। Albert Hall की स्थापना साल 1876 में 6 फरवरी को Prince of Wales Albert Edward की जयपुर यात्रा के दौरान रखी गई थी। उनके नाम पर ही इमारत का नाम रखा गया है। लेकिन इस हॉल का उपयोग कैसे किया जाए ये दुविधा उस दौरान काफी बनी हुई थी। महाराजा सवाई राम सिंह शुरू में चाहते थे कि संग्रहालय भवन एक टाउन हॉल हो। कुछ ने इसे सांस्कृतिक या शैक्षिक उपयोग में लाने का सुझाव दिया, लेकिन डॉ थॉमस होबिन हेंडली ने स्थानीय कारीगरों को अपनी शिल्प कलाकारी दिखाकर उसे यहां प्रोत्साहित करने का सुझाव दिया था। जयपुर के तत्कालीन महाराजा महाराजा सवाई माधो सिंह द्वितीय को उनका विचार पसंद आया और उन्होंने इसे 1880 में जयपुर के स्थानीय शिल्पकारों की कलाकृति को प्रदर्शित करने वाला एक संग्रहालय बनाने का फैसला किया। संग्रहालय को आखिर में 1887 में जनता के लिए खोल दिया गया था। तो इसलिए हो रहे हैं मनाली और शिमला में होटल महंगे, आप भी बुक करने से पहले एक बार जान लें। म्यूजियम की खूबसूरत वास्तुकला। म्यूजियम की भव्य वास्तुकला आपको हैरान कर देगी। यहाँ की डिजाइनिंग इंडो-सरसेनिक शैली में निर्मित है। संग्रहालय को महाराजा राम सिंह के शासन में सैमुअल स्विंटन जैकब द्वारा डिजाइन किया गया था। अब म्यूजियम में जयपुर कला के कुछ बेहतरीन काम, पेंटिंग, कलाकृतियां, आभूषण, कालीन, धातु, पत्थर और हाथीदांत की मूर्तियां मौजूद हैं। अब मथुरा से वृंदावन जाने के गाड़ी से जाने की नहीं पड़ेगी जरूरत, जल्दी ही होने वाली है क्रूज सेवा। द ममी भी देख सकते हैं यहाँ। मुद्रा शास्त्र में रुचि रखने वालों के लिए आपको Albert Hall संग्रहालय में सिक्कों का कलेक्शन किसी आकर्षण से कम नहीं लगेगा। ये सिक्के गुप्त, कुषाण, दिल्ली सल्तनत, मुगलों और अंग्रेजों के समय के हैं। क्या आप जानते हैं कि Albert Hall संग्रहालय भी भारत के उन छह स्थानों में से एक है जहां आप मिस्र की ममी को देखें?
ये छह स्थान जयपुर में Albert Hall संग्रहालय, कोलकाता में भारतीय संग्रहालय, हैदराबाद में वाई एस राजशेखर रेड्डी राज्य संग्रहालय, छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय, मुंबई राज्य संग्रहालय, लखनऊ और बड़ौदा संग्रहालय और चित्र गैलरी, वडोदरा है। यहाँ मिस्र में एक पुजारी के परिवार की महिला सदस्य टूटू ममी है। केवल ताजमहल ही नहीं, भारत की इन छह मशहूर इमारतों को भी बनवाया गया था महिलाओं की याद में। Albert Hall museum ticket. Albert Hall museum हफ्ते के सभी दिनों में सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक और शाम सात बजे से रात दस बजे तक खुला रहता है। पर्यटकों के लिए टिकट। भारतीय पर्यटक चालीस रुपये, विदेशी यात्री तीन सौ रुपये। ऊपर बताई गई टिकट आपको परिसर में मिल जाएंगी। घूमने की जगह तो देख ली, अब ठहरने के लिए एक हजार आठ सौ रुपये से भी कम में सरकारी गेस्ट हाउस की कर लें बुकिंग। अल्बर्ट कैसे पहुंचे? Albert Hall jaipur के रामनिवास बाग में अजमेरी गेट के पास स्थित है। हॉल तक पहुंचने का सबसे आसान तरीका ऑटो रिक्शा या टैक्सी लेना है। ऑटो चालकों से सावधान रहें, क्योंकि यहां वे विदेशियों से ज्यादा कीमत वसूलते हैं। जयपुर में भी कैब आसानी से बुक की जा सकती हैं।